तुलसी के नीचे दीपक के रूप में अग्नि जलानी चाहिए, इससे वैवाहिक जीवन की समस्याएं दूर हो जाती हैं। लेकिन रविवार के दिन दीपक नहीं जलेगा। खासतौर से जो महिलाएं हैं जिनका विवाह हो चुका है, अगर आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ रही है तो रोज शाम को घी का एक दीपक तुलसी के नीचे जलाएं और कोशिश करें कि रविवार के दिन दीपक ना जलाया जाए। अगर आप नियमित रूप से ऐसा करें तो आपके वैवाहिक जीवन की जो समस्याएं हैं ये समस्याएं दूर हो जाएंगी। दर्पण के सामने, मिरर के सामने अगर आप अग्नि का प्रयोग करते हैं तो आर्थिक संकट दूर होता है। शीशा बड़ी खास चीज है, मिरर जिसमें हम चेहरा देखते हैं ये बड़ी खास चीज है, ये हर चीज को दुगना कर देती है। अगर शीशे के पास अंधकार हो, डार्क हो, तो जीवन में अंधकार दुगना हो जाता है, और शीशे के पास अगर रोशनी हो तो जिंदगी में रोशनी दुगनी हो जाती है। इसीलिए आप एक नियम बना लीजिए, घर में शीशा जहां भी लगा हो, छोटी सी मोमबत्ती रोज शाम को शीशे के सामने जलाइए, उसका प्रकाश दुगना हो जाएगा और घर का जो आर्थिक संकट है, घर की जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो ठीक होगी, घर का आर्थिक संकट समाप्त होगा। आपके शरीर में भी अग्नि है, फायर है, और ये फायर बड़ा महत्वपूर्ण है। आप देखिए आपके शरीर में जो अग्नि होती है वो तकरीबन छियानवे संतानवे डिग्री सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट से लेकर के और तकरीबन 106 डिग्री पे होती है। आपका शरीर एक निश्चित अग्नि पे सेट है। अगर निश्चित अग्नि से ज्यादा गया, 106 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर हुआ टेम्परेचर, आपको ब्रेन हेमरेज हो सकता है, आपका बुखार बढ़ा, आपको लेने के देने पड़ेंगे। और अगर आपका टेम्परेचर कम हुआ, छियानवे पंचानवे डिग्री से नीचे गया, तो आप कमजोर हो जाएंगे, फेंट हो जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे। यानी आपके शरीर में भी अग्नि की जो मात्रा है वो बिल्कुल सेट है, एक निश्चित टेम्परेचर के बीच में ही आपका शरीर रहता है, न उस टेम्परेचर से कम में जाएगा न उस टेम्परेचर से ज्यादा में जाएगा। और अगर टेम्परेचर कम हुआ तो भी दिक्कत है और टेम्परेचर ज्यादा हुआ तो भी दिक्कत है। तो शरीर का जो फायर है वो भी बड़ा बैलेंस होना चाहिए, और शरीर के फायर को बैलेंस करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि सुबह सूर्य भगवान को जल चढ़ाया जाए। सूर्य की अग्नि, सूर्य की ऊर्जा आपके शरीर के फायर को ठीक कर देती है, इसलिए सूर्य भगवान को जल जरूर चढ़ाइए ताकि आपके शरीर का फायर, आपके शरीर की एनर्जी लगातार बेहतर होती चली जाए। तो अग्नि बड़ी अहम है और मेरा निवेदन है अपने तमाम दर्शकों से कि रोज शाम को घी का या तिल के तेल का दीपक अपने पूजा स्थान पर जरूर जलाइए, अपनी परंपरा को मानते हुए, अपने धर्म को मानते हुए और इसके प्रभाव को देखते हुए।